इस वक्त चीन में मच्रेक और राम के पीछे ओमिक्रोन BF.7 है जिसने दुनिया भर के देशों को चौका दिया है COVID-19 संक्रमन की वज़ा से बनने वाले वाइरस 2020 में अभी तक कई बार म्यूटेड हो चुका है हर नए वैरियंट ने पुराने वैरियंट को पीछे छोड़ा और ज्यादा से ज्यादा लोगों को अपना शिकार बनाया नमस्कार मैं शुभी महिश्वरी और आप देख रहे हैं स्पाइस न्यूज भारत चीन में कोरोना के नए मामलों के पीछे ओमिक्रोन बीएफ पॉइंट सेवन है और ये ओमिक्रोन का बीए पॉइंट फाइफ का सब वैरियंट है जैसा कि चीन में COVID की स्थिती से साफ हो गया कि BF.7 वहां तेजी से लोगों में संक्रमन फैला रहा है आशंका जताई जा रही है कि वहां इस वेरियंट से लाखों लोग मारे जा सकते हैं और ये तक्रीबन वहां की 60 करोड आबादी को प्रभावित कर सकता है रिपोर्ट्स के अनुसार Omicron BF.7 लोगों को जल्दी शिकार बनाने की ताकत रखता है भारत में अब तक इसके चार मामले सामने आ चुके हैं जिसके बाद सरकार शक्ती में आ गई है और कई तरह के अलर्ट जारी किये हैं इस वेरियन के लक्षन भी संक्रमित होने के बाद जल्दी दिखने लगते हैं जिससे लोग आसानी से संक्रमित हो जाते हैं आई आपको बताते हैं कि इसके लक्षन क्या-क्या है लक्षन और इंफेक्शन की बात करें तो इसे एक संक्रमित होने पर बुखार, खासी, गले में खराश, नाक बहना, कमजोरी, ठकावट और कुछ केस में उल्टी और दस जैसे पेट से जुड़ी बिमारियों का भी अनुभव हुआ है वहीं इसके बजाब की बात करें तो मास्क लगाने से लेकर रेगुलर सैनिटाइजेशन की जरिए इससे बचा जा सकता है इसके साथ ही यदि आपने booster dose नहीं लिया तो ततकाल ले लें क्योंकि यदि आप इस variant से संक्रमित हो जाते हैं तो उस हाल में आपको इस से लड़ने से मदद मिलेगी साथ ही vaccination आपको इस variant से बचा सकता है इस वीडियो में बस इतना ही वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करें और चानल को सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूलें